अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my channel. उम्मीद है कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो वीडियो की तरफ जाने से पहले मैंने सोचा कि आज मैं आप लोगों को दिखाऊं कि कराची का मौसम कितना खुशगवार हो रहा है। पूरा दिन आज बारिशें ही बारिशें होती नहीं। अगर आप लोग भी कराची से हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएगा कि आपकी तरफ बारिश हो रही थी कि नहीं हो रही थी। चले चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर आप लोगों ने अपने घर में kittens या कैट पाली हुई है या फिर आप रखने का सोच रहे हो तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। हंड्रेड परसेंट वर्क करेगी ये वीडियो आप लोगों के लिए, क्योंकि इसके अंदर मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि किस एज के किटन को या कैट को कितना खाना देना है और दिन में कितनी मर्तबा खाना देना है। साथ ही साथ आप लोगों को ये भी बताऊंगी कि कितना खाना आपने अपनी कैट या किटन को देना है तो उससे वो हेल्दी और एक्टिव रहेंगी। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगी कि ओवर ईटिंग क्या होती है और free feeding क्या होती है और इसके क्या नुकसानात हो सकते हैं। अब बात करते हैं कि यहाँ पर हम जो सबसे पहले जो सबसे बड़ी गलती करते हैं कि हम लोग अपनी कैट को free feeding करवाते हैं। बहुत सारे लोग ये सवाल करेंगे कि free feeding क्या होती है, तो free feeding वो होती है कि आप 24 घंटे आप अपनी कैट के सामने खाना रखते हैं और वो बार बार जो है वो थोड़ा थोड़ा उसके अंदर मुंह मार रही होती है और जा रही होती है। इसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा लेज़ी हो जाती है और उसका बिहेवियर भी बहुत ज़्यादा चेंज हो जाता है आपके साथ, और फिज़िकली भी बहुत ज़्यादा वीक होना स्टार्ट हो जाती है। इसकी बहुत बड़ी मेन रीज़न यही है कि कैट वीक हो जाती हैं और लोग ये समझ रहे होते हैं कि हम 24 घंटा खाना उनके सामने रखेंगे तो वो बार बार खाएंगी और तभी वो बहुत ज़्यादा हेल्दी होंगी। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमें ये चीज़ क्यों नहीं करना चाहिए, क्योंकि बिल्लियाँ जो हैं वो उन जानवरों में से है जो कि शिकार करके खाना पसंद करती हैं, लाइक मेहनत करके खाना पसंद करती हैं। अगर आप उन्हें 24 घंटा खाना प्रोवाइड करेंगे तो वो बिल्कुल भी मेहनत नहीं करेंगी और बिल्कुल ही लेज़ी हो जाएगी, ना ही इतना ज़्यादा एक्टिव रहेंगी, ना ही खेलेंगी और आपके साथ बिहेवियर भी उसका बहुत ज़्यादा रूड हो जाएगा। कोशिश आपने यही करनी है कि आपने उनका शेड्यूल बनाना है, मैं 4 दफ़ा, 3 दफ़ा, 2 दफ़ा या जो भी मैं अभी आगे आप लोग को बताऊंगी उस तरह से आप लोगों ने उनका शेड्यूल बना लेना है। और इसका आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि फिर आपकी कैट जो है वो लेज़ी नहीं होगी, वो एक्टिव रहेगी, खेलेगी। साथ ही साथ आप लोगों को उसके लिटर करने की या वॉशरूम करने की टाइमिंग भी पता लगती रहेगी। तो अब बात करते हैं कि अगर आपने अपने पास किटन रखा हुआ है और वो 1 माह का है, तो अगर 1 माह से 3 माह तक आपने उसको कितना खाना देना है और कब कब खाना देना है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आपका किटन 1 माह से 3 माह तक का है, आप लोगों ने कम से कम दिन में उसे 4 दफ़ा खाना देना है। आप लोगों ने उसकी रूटीन इस तरीके से बनानी है कि आपने उसको शुरू से हर चीज़ की आदत डलवानी है, यानी कि आप उसे एक टाइम चिकन दे रहे हैं या एक टाइम आप किसी homemade diet बना के दे रहे हैं। मैंने अपने चैनल पर होममेड डाइट्स भी बहुत सारी बना के दिखाई हैं, आप लोग वो भी जाकर देख सकते हैं। आप उसे चाहे तो एक टाइम आप उसे ड्राई फ्रूट दे सकते हैं या एक टाइम आप उसे कुछ और बना के दे सकते हैं। उसे सुबह के टाइम आप एग भी दे सकते हैं। तो इस तरीके से आपने उसको कम से कम चार दफ़ा खाना देना है। साथ ही साथ मैं आप लोगों को इसकी क्वांटिटी भी बता देती हूँ। तो क्वांटिटी अगर आप उसको ड्राई फ्रूट दें तो आपने 20 ग्राम उसकी क्वांटिटी रखनी है। और अगर आप लोग homemade food दे रहे हैं या उसे चिकन खिला रहे हैं या फिर जेली food खिला रहे हैं या wet food, तो आपने उसकी क्वांटिटी 30 से 40 ग्राम तक रखनी है। अच्छा, अब बात करते हैं कि अगर आपका किटन तीन माह से लेकर छः माह तक का है, आपने उसकी टाइमिंग थोड़ी चेंज कर लेनी है, यानी कि आपने उसको फिर चार दफ़ा खाना नहीं देना, आपने उसको तीन दफ़ा खाना देना है पूरे दिन के अंदर। और इसके साथ साथ आपने खाने की क्वांटिटी बढ़ा देनी है। अब आपने उसको ड्राई फ्रूट देना है तीस ग्राम, और अगर आप उसे homemade food या चिकन या जेली या wet food देना है तो आपने वो चालीस से पचास ग्राम तक उसे देना है। तो अब बात करते हैं कि छः महीने से लेकर आपकी कैट जितने भी साल की है, एक साल के, दो साल की, तीन साल के, जितने भी साल की है, उसकी क्या रूटीन है। तो जो बेस्ट तरीका जो मैं अपनी cats के लिए यूज़ करती हूँ वो मैं आप लोग को बता देती हूँ। मैं अपनी कैट को दिन में सिर्फ दो दफ़ा खाना देती हूँ, बारह बारह घंटे के वक्फे के बाद, और मेरी कैट अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फिट रहती है, बहुत हेल्दी रहती है, बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हैं और मैं हर वक्त जो है वो उनके आसपास जो है वो खाना भी नहीं रखती। अगर आप उसे ड्राई फ्रूट दे रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी है sixty to seventy gram dry fruit आपको देना है। और अगर आप होममेड प्रोवाइड कर रहे हैं तो हंड्रेड टू वन थर्टी ग्राम आपने उसको homemade food या कैट या फिर जेली food या फिर wet food या जो भी आप चिकन वगैरह जो भी उसको प्रोवाइड करते हैं या सूप बना कर देते हैं, जो भी आप डाइट उसे बना कर देते हैं, तो होममेड में आपकी ये क्वांटिटी रहेगी। यही क्वांटिटी आपने अपनी कैट को प्रोवाइड करनी है जब आप उसे दो बार खाना देंगे। अगर वो ख़ुद से छोड़ देती है तो कोई इशू वाली बात नहीं है, अदरवाइज़ अगर वो पूरा खा लेती तो एक ही दफ़ा वो पेट भर के खा लेगी, तो फिर वो बार बार खाना नहीं मांगेगी और बहुत ज़्यादा एक्टिव भी रहेगी। और जब भी वो लिटर यूज़ करेगी आपको उसका भी आइडिया रहेगा और आपके साथ जो है वो खेलेगी भी और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी रहेगी। उम्मीद है कि आप लोगों को आज की वीडियो समझ आई होगी और आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी और बहुत ज़्यादा आप लोग को पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगर कोई सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।